Hey everyone, this is Arvaz Khan and today I am going to review the most awaited series जिसका हम लोगों को बेस अबरी से इंतजार था वो finally release हो चुकी है यानि आश्रम सीजन 2 या आप लोग कह सकते हैं आश्रम पार्ट 2 So guys, review जो है वो आप लोग पूरा देखें ताकि important part जो है review का वो आप लोग मिस ना कर सकें So guys, review स्टार्ट करने से पहले आप सबको बताना चाहूंगा कि चैनल पर नए हैं सो सब्सक्राइब करना ना भूलें और इसी के साथ स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो So I hope guys आप लोगों ने आश्रम सीजन 1 तो देखी लिया होगा So जिन लोगों ने अब तक नहीं देखा उन लोगों को मैं शोर्ट ग्रीफ देना चाहूंगा So सीजन 1 में आप लोगों ने देखा कैसे बाबा अपने empire और followers को बढ़ाता है और किस तरह वो लोगों के साथ खिलबाट करता है जबकि लोग उसको सच में मानते हैं और उसमें belief रखते हैं इसके अलावा जहां सीरीज में कुछ ऐसे भी characters हैं जैसे पम्मी और सत्ती जो बाबा के भक्त हैं और कुछ ऐसे भी लोग हैं जो बाबा की हकीकत भी जानते हैं जैसे कि ये S.I.U. जाकर सिंग, बबीता और भी कई लोग So अब बात कर लेते हैं सीजन 2 के बारे में और सीरीज की कास्ट के बारे में अगर बात की जाए सो कास्ट जो है वो सैम ही है So वीडियो को जादा लोग न करते हुए अब सीजन 2 की कहानी के बारे में So सीजन 2 में आप लोग देखेंगे The Actual Dark Side of Babak Kashi Purwale जहां आप लोगोंने सीजन 1 की कहानी छोड़ी थी वहीं से स्टार्ट की जाती है हलाकि एपिसोड 1,2,3 में इतना ज्यादा स्टोरी को खीचा नहीं जाता बट मैं ये भी डिनाइ नहीं कर सकता कि इसके सारे एपिसोड काफी जादा इंटरस्टिंग है और काफी अच्छे से लिखे गए है तो इस सीजन की कहानी स्टार्ट होती है जहां पॉलिटिक्स दिखाते है जैसे सारा यूथ वोड़ पैंक जो है वो बाबा के एक इशारे से अपना बोड़ दे देगा और बाबा चाहें तो किसी को भी CM बना सकता है और वहीं दूसरी और कवीता जो है वो पम्मी को वान करती है बाबा के गलत इरादों के बारे में बट पम्मी जो है वो इतनी बड़ी भगते कि वो उसकी बात का यकीन नहीं करती और वो कवीता को ही उल्टा सोना देती है और वहीं ऐसाई उजागर सिंग अपना हुलिया बदल कर इन्वेस्टिकेशन में लगे हुए हैं और एक तरफ जनलिस्ट जिसका नाम है अक्की वो भी इस लड़की को प्रोटेक्ट करने में लगे हुए हैं बट इतना आसान नहीं है बाबा को हराना और बाबा जो है वो भी इस सीजन में फुल फॉर्म में नज़र आ रहा है जिसको हराना नामुंकि लगता है बट कहते हैं ना घमन जो है वो अच्छे अच्छों को नीचे गिरा देता है वो यही आपको इस सीजन में देखने को मिलेगा इससे जादा जानने के लिए आप लोगों को यह सीरीज देखनी होगी किम्कि यह रिव्यू स्पोईलर रिव्यू नहीं है और अगर बात की जाए इसके स्क्रीन प्ले की सो परसनली मुझे जो है इसका स्क्रीन प्ले बहुत ही जादा इंटरस्टिंग लगा और एंगेजिंग और आप लोग कह सकते हैं सब कुछ तो इसी सीजन में दिखाया गया है यानि एक्चुल जो रियल स्टोरी है इंडिया के फ्रोड बाबा की वो तो इसी सीजन में दिखाई गई है सो मेरे अकोर्डिंग इस सीरीज की रेटिंग रहेगी 5 आफ टो 4 स्टार्स जो की काफी अच्छी रेटिंग है और आप लोग कमेंट करकर जरूर बताएं कि मैं इस सीरीज के हर एपिसोड को एक्स्प्लेइन करकर आप लोगों को बताऊं या नहीं सो इसी के साथ मैं आप लोगों से लेता हूँ अलविदा और वीडियो अच्छी लगी हो सो प्लीज लाइक शेर और सबस्क्राइब माच चैनल सो थेंक यू गाइज और थेंक्स पो वाचिंग